हेलो दोस्तों दोस्तों मेरा नाम Tribhuwan Singh है, मैं रेरा सर्टिफाइड प्रॉपर्टी कंसल्टेंट हूँ और आज मैं आपको दो सोसाइटीज़ का कंपेयर कराऊंगा। एक mivan में बनी है और एक bricks में बनी है। और आज मैं इस वीडियो में ये भी बताने वाला हूँ कि कौन सी टेक्नोलॉजी बेटर है। आजकल बहुत शोर है कि mivan टेक्नोलॉजी बहुत अच्छी होती है। दोस्तों कई कस्टमर होते हैं जो mivan टेक्नोलॉजी ही लेना पसंद करते हैं और अगर वो mivan टेक्नोलॉजी में नहीं बनी है तो वो उसको नहीं लेते हैं। लेकिन ये जानना ज़रूरी है कि mivan टेक्नोलॉजी में क्या अच्छाई है और क्या बुराई है, क्योंकि सारी अच्छाइयाँ उस टेक्नोलॉजी में नहीं है। और जो ओल्ड बिल्डिंग्स बनती थी, हाई राइज बिल्डिंग बनती थी, bricks में बनती थी, उनमें क्या स्टेटस है, उनमें क्या कमी है और क्या आज बीस दस साल बाद या पंद्रह साल बाद वो कैसी दिखती हैं, ये जानना ज़रूरी है और ये देखना भी ज़रूरी है। दोस्तों मैं आज खड़ा हूँ sector151 में। नोएडा का ये sector151 है। एक साइड 151 है और एक साइड sector152 है। मेरे सामने ये देखें, ये सोसाइटी है एस स्टारलिट sector152 में और ये बन रही है mivan में। और दूसरे हाथ में आप सामने देखें Jaypee Aman है जो कि bricks में बनी हुई है। और Jaypee Aman में जो construction है आप बाहर से देख सकते हैं, शायद ये कैमरे से ना दिखाई पड़े, लेकिन जो लोग जानते हैं, जो लोग आके देख चुके हैं, वो जानते हैं कि उसकी कैसी हालत है। शायद आपको ये लग रहा होगा कि मैं बहुत तारीफ़ें करने वाला हूँ mivan टेक्नोलॉजी की, लेकिन मैं नहीं करने वाला हूँ। मैं आपको सच्चाई बताने वाला हूँ कि क्या सही है और क्या गलत है। दोस्तों mivan टेक्नोलॉजी में अच्छाई ये है कि ये बाहर से बहुत शानदार दिखती है, फिनिशिंग बहुत अच्छी होती है, स्ट्रांग होती है, क्योंकि इसमें पिलर्स नहीं बनते, जबकि पूरी बिल्डिंग ही पिलर होती है। पूरा फ्रेम बनता है और उस फ्रेम को एक साथ लगाया जाता है और एक साथ पूरा फ्लोर बना दिया जाता है। ये होती है mivan टेक्नोलॉजी। लेकिन इस टेक्नोलॉजी में कुछ प्रॉब्लम भी है कि प्रॉब्लम यह है कि इसमें हीट बहुत ज़्यादा आती है, क्योंकि पूरी आरसीसी का construction है, दैट्स वाई इसके अंदर हीट ट्रैप होती है और जब बिल्डिंग गर्म होती है तो अंदर बहुत ज़्यादा गर्मी होती है, जबकि bricks में उतनी ज़्यादा गर्मी नहीं होती। और आजकल एक साइमल्टेनियसली कुछ प्रोजेक्ट बनते हैं वो एस ब्लॉक्स में बनते हैं, बहुत हल्का होता है एस ब्लॉक और वो हीट को अंदर नहीं जाने देता, हीट रेजिस्टेंस होता है उसके अंदर, तो वो टेक्नोलॉजी भी बहुत अच्छी होती है।
तो इसमें एस ब्लॉक्स में और mivan में और ब्रिक्स में ये डिफरेंस है। ये हीट ज़्यादा करता है, एस ब्लॉक एकदम कम करता है और जो BRICS में जो बिल्डिंग बनी है वो थोड़ा ज़्यादा करती हैं। इसके बाद लोग कहते हैं कि, या बिल्डर कहता है या बिल्डर जो बनाते हैं डेवलपर की, इसमें सीपेज नहीं आता है, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। मैं आपको एक example से समझाता हूं कि अगर आप अपना घर बनाते हैं और अपनी रूफ, आप छत होती है बिल्डिंग की, और वहाँ पर अगर ट्रीटमेंट नहीं हुआ है प्रॉपर और पानी आ जाता है तो नीचे से टपकने लगता है। सेम चीज़ यहाँ पर भी है। अगर mivan टेक्नोलॉजी में बिल्डिंग बनी है लेकिन उसका प्रॉपर ट्रीटमेंट नहीं हुआ है तो सीपेज आ सकता है, वॉशरूम से सीपेज आ सकता है, टेरेस से सीपेज आ सकता है और कहीं से भी आ सकता है। और ये सेम चीज़ आपको सीपेज का जो प्रॉब्लम है वो ब्रिक में बनी बिल्डिंग में भी हो सकता है, एस ब्लॉक में बनी बिल्डिंग में भी हो सकता है। एक और चीज़ है, अगर आप ब्रिक्स में बनी बिल्डिंग में सीपेज आ जाता है तो सीपेज आ जाने के बाद उसका जो पूरा पैच है, पूरा प्लास्टर है, उखड़ जाता है और पूरी बिल्डिंग ख़राब दिखती है। इसका जीता जाता उदाहरण ये Jaypee Aman सोसाइटी है, जहां पर पूरे पैचेस आए पड़े हैं और हर जगह से बिल्डिंग उखड़ी पड़ी है, मतलब प्लास्टर उसका पूरा गिरा पड़ा है। और हाई राइज बिल्डिंग में प्लास्टर को ठीक करना, पेंट को बार बार ठीक करना बहुत डिफिकल्ट है, ये आना ही नहीं चाहिए। लेकिन mivan टेक्नोलॉजी में ये अच्छाई है कि अगर यहाँ पर सीपेज आ भी गया और पैच आ भी गया तो वहाँ पर प्लास्टर नहीं गिरेगा, क्योंकि प्लास्टर इसमें होता ही नहीं, प्लास्टर करने की ज़रूरत ही नहीं होती, पूरी फिनिशिंग है, सिर्फ इसमें पेंट और पीओपी एंड पेंट होता है। तो इसमें वो प्रॉब्लम नहीं आती कि वैसा पैच आ जाए और पूरा ख़राब होने लगे बिल्डिंग, ऐसा प्रॉब्लम नहीं आता। अगर आप वो सीपेज ठीक कर दिया जाए तो वो प्रॉब्लम वहीं की वहीं सॉल्व हो जाती है। तो ये इसका बेनिफिट है और ये बेनिफिट ब्रिक्स वाली बिल्डिंग में नहीं होता। एस ब्लॉक की बात करें, एस ब्लॉक में आजकल कॉमर्शियल ज़्यादा बनते हैं और रेजिडेंशियल कम बन रहे हैं, या कुछ बनते हैं जैसे sector150 में एल्डिको बना रहा है, टाटा बना रहा है, गोदरेज बना रहा है, एस ब्लॉक्स में बना रहे हैं कुछ प्रोजेक्ट। और मेरी समझ में वो बहुत अच्छा होता है एस ब्लॉक, बड़े बड़े बोल्डर होते बनाए जाते हैं, बड़े हल्के होते हैं, पूरी बिल्डिंग हल्की होती है और उसको रिपेयर भी किया जा सकता है। लेकिन जो प्लास्टर गिरने का प्रॉब्लम है, अगर प्लास्टर की क्वालिटी अच्छी नहीं है तो प्लास्टर गिरेगा और अगर उसमें सीपेज आ गया तो ज़रूर से ज़रूर उसमें जो है वो पैचेस बनेंगे और प्लास्टर जो है गिरेगा भी। तो ये बेसिक डिफरेंस है Mivan technology, bricks and S block की। दोस्तों, जब भी आप खरीदें तो ज़रूरी है ये देखना कि जो बिल्डर उसको डेवलप कर रहा है वो बिल्डर की क्वालिटी क्या है, उसमें क्वालिटी में फोकस क्या है उसका, क्या इसके पहले जो प्रोजेक्ट उसने डिलीवर किए हैं या जो प्रोजेक्ट अभी वो बना रहा है उनमें construction की क्वालिटी से कंप्रोमाइज़ तो नहीं किया उसने। मैं ऐसे बहुत सारे बिल्डर्स को जानता हूँ जो construction की क्वालिटी से कंप्रोमाइज़ नहीं करते हैं, और मैं ऐसे बिल्डर्स को भी जानता हूँ जिनका construction क्वालिटी में फोकस ही नहीं होता। दोस्तों, कस्टमर्स को जो बाहर से आता है या अपना फर्स्ट टाइम होम खरीद रहा है, उसको ये चीज़ पता बिल्कुल नहीं लगती है कि construction की क्वालिटी का फोकस और क्या-क्या चीज़ें और इसमें इंक्लूड है। उनको लगता है कि अगर ये mivan में बन रहा है तो वो सुपर चीज़ बन रही है, चाहे वो कोई भी बना रहा हो, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। इस चीज़ को भी कंसीडर करना बहुत ज़रूरी है कि डेवलपर का ट्रैक रिकॉर्ड क्या है और उसका इंटेंशन क्या है, वो क्वालिटी प्रोडक्ट देना चाहता है या सिर्फ बना करके पैसा वसूलना चाहता है। दोस्तों, अगर आप किसी भी प्रोजेक्ट में अपना घर खरीदना चाहते हैं और मुझसे आप एडवाइस लेना चाहते हैं तो आपका स्वागत है। आप मुझे फ़ोन कर सकते हैं, आप मुझे Whatsapp कर सकते हैं और जो बेस्ट एडवाइस होगा आपके लिए वो मैं ज़रूर दूंगा। अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि मैं ऐसे इंफॉर्मेटिव वीडियोस बनाता रहता हूं ताकि आपको डिसीजन लेने में मदद मिल सके। दोस्तों, मेरा नाम Tribhuwan Singh है, मैं रेरा सर्टिफाइड प्रॉपर्टी कंसल्टेंट हूं और मेरा फ़ोन नंबर है seven eight three eight six nine six eight one seven. Thank you.